So hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप सब? सो गाइस, क्या आपके स्किन के ऊपर ग्लो नहीं है, डार्क स्पॉट पिगमेंटेशन है, एक्टिव एक्नी है, क्या आप बहुत ज़्यादा परेशान हो? तो ये वीडियो आपके लिए है गाइस, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपके शेयर करने वाली हूँ एक प्रोडक्ट एंड वो प्रोडक्ट है ए ए है लोटस हर्बल्स की neem and clove face wash, जिससे यूज़ करने से आपका स्किन बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाली है। तो आज मैं बताऊंगी इस प्रोडक्ट की फुल रिव्यू प्लस डेमो, साथ ही साथ ये कौन सी स्किन के लिए कैसे रहेगी, इसे कब और किस तरीके से यूज़ करनी है, साथ ही साथ इसका बेनिफिट के ऊपर मैं बात करूंगी, साथ ही साथ गाइस इसका प्राइस कितना है, हर एक चीज़ में इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी। बहुत छोटा होने वाली है, फुल एंड तक देखिएगा ताकि कोई भी जानकारी आपको मिस ना हो जाए। तो चलो सबसे पहले इसका छोटू सा एक रिव्यू देख लो, फिर इसका डेमो भी देख लेना। So let's start. So guys, ये है लोटस हर्बल्स की नीम वॉश, इसके अंदर है नीम एंड क्लोव। तो ये प्यूरिफाइंग face wash है गाइस, जो कि इसके अंदर है एक्टिव नीम स्लाइसेस। तो ये हेल्प करती है पिंपल एंड एक्नी को, ये ऑल स्किन टाइप के लिए है। तो देख सकते हो गाइस, कुछ इस तरह का एक ट्यूब में आते हैं। तो इसका सेल्फ लाइफ है तीन साल तक, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी है। एंड इसका प्राइस है टू हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़। तो इसके अंदर है ढेर सारे इंग्रीडियंट्स, जैसे कि आप देख सकते हो नीम है, क्लोव है एंड इसके अंदर है ढेर सारे इंग्रीडियंट्स गाइस। तो बहुत छोटे छोटे अक्षर अक्षरों में लिखा हुआ है, तो देख सकते हो इसका कलर कुछ इस तरह का है। तो चलो मैं फटाफट इसको इसे ओपन करती हूँ। सो गाइस, इसका ढक्कन बहुत ही अमेजिंग सी है। तो इसका टेक्सचर आप देख सकते हो कितना ज़्यादा नीम भरपूर मात्राओं में है एंड क्लोव की अंश भी है इसके अंदर एंड बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है गाइस। तो चलो मैं face wash करके बताती हूँ एंड इसका बेनिफिट के बारे में बात करती हूँ। सो गाइस, ये जो face wash है ना, ये लोटस हर्बल्स की नीम वॉश है। इसके अंदर है ढेर सारे नीम एंड क्लोव, मतलब कि बंगाली में लवंग बोलते हैं। तो क्लोव एक ऐसा इंग्रेडिएंट्स होते हैं, स्किन के ऊपर जितने भी रेडनेस हो, पिंपल हो, एक्टिव एक्नी हो, उसे क्योर करने में हेल्प करती है। क्लोव ना बड़े बड़े एक्नी को एकदम से छोटू कर देती है, उसके बाद उसको एकदम से रिमूव करने में हेल्प करती है। एंड नीम नीम आप लोगों को पता है एक ऐसा इंग्रेडिएंट्स है, जितने भी आपका इन्फेक्शन हो, चाहे स्किन इरिटेटिंग का प्रॉब्लम हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, उसे ठीक करने में हेल्प करती है। साथ ही साथ पिंपल के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। तो गाइस, एक जो face wash है ना, इसे ऑल स्किन टाइप यूज़ कर सकते हैं एंड इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। तो बहुत सारे लोगों को जिनका सेंसिटिव स्किन है ना, उसे ना बहुत प्रॉब्लम होती है, कोई भी चीज़ यूज़ करने से उससे दिक्कत होती है, कभी कभी ना साइड इफेक्ट भी हो जाती है। तो बहुत लोगों ने मुझे कॉमेंट किया था कि दी मेरा सेंसिटिव स्किन है, मेरा एक्ने प्रोन स्किन है, तो मेरे लिए कोई सही face wash बताओ। तो गाइस, ये रहा वो face wash जिसे यूज़ करने से आपका स्किन बहुत ज़्यादा ठीक हो जाएगी। स्किन के ऊपर चाहे एक्टिव एक्नी हो, पिंपल से परेशान हो, हर एक चीज़ गायब होने में हेल्प करेगी, क्योंकि ये sensitive and acne prone skin के लिए एक अमेजिंग सा face wash है। आप इसे डेली यूज़ कर सकते हो। तो चलो अब मैं बात करती हूँ इसे कब और कैसे यूज़ करनी है। तो इस face wash को both boys and girls use कर सकते हैं। आप दिन में दो बार यूज़ कर सकते हो, मतलब कि सुबह मॉर्निंग स्किन केयर रूटीन करने के time and night time skin care करने के टाइम, मतलब कि आप दिन में दो बार इसे यूज़ कर करना है। एंड ये जो face wash है ना, इसका खुशबू है बहुत ज़्यादा अमेजिंग सी, एकदम से नीम तुलसी जैसी खुशबू आती है। एंड बहुत ज़्यादा मैंने ना थोड़ी सी चखी थी, इसको <laughs> खा ली थी, इसका टेस्ट ना एकदम नीम नीम जैसे है, नीम पत्ते के जैसी है। तो चलो मैं इसे फटाफट आपके सामने face wash करके बताती हूँ। बस आपको लेना होगा थोड़ी सी face wash एंड थोड़ी सी वाटर लेके सॉफ्ट हैंड में रब करना है। और देखो मैजिक गाइस, इसका टेक्सचर जो है ना बहुत ज़्यादा फोम टाइप्स का नहीं है, बहुत क्रीमी सी एकदम सी सॉफ्ट सॉफ्ट जैसी इसका फोम है। एंड बहुत सारे face wash होते हैं जो ना बहुत ज़्यादा फोम निकल कर आते हैं, लेकिन इस face wash से उतना भी कोई फोम नहीं आते हैं, बस नॉर्मल सी फोम आती है एंड स्किन को बहुत ज़्यादा चमकीला टाइप्स का करने में हेल्प करती है। तो मैं आपको ना face wash करके बताऊंगी इसका लाइव प्रूफ। तो मेरी लिपस्टिक को नहीं उठाऊंगी, बस अब देख सकते हो मेरा फेस डर्ट हो, पोल्यूशन हो, हर एक चीज़ को उठाने में हेल्प करती है, स्किन को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट करती है, हाइड्रेटेड करती है। तो चलो मैं फटाफट से फेस को वॉश करके आती हूँ। एंड इस फेस टाटा। सो गाइस आप देख सकते हो मेरा फेस एक ही बार वॉश करने से कितना ज़्यादा शाइनी बन चुकी है। तो पहले से कितना ज़्यादा वाइट टाइप्स का दिख रहा है, एकदम से ग्लो करती है, स्किन को बहुत ज़्यादा स्मूथ करने में हेल्प करती है। एंड टू बी ऑनेस्ट मुझे ये वाला face wash बहुत ज़्यादा पसंद है। आप देख सकते हो कितना ज़्यादा शाइनी टाइप्स का दिखता है एंड ऐसे स्किन को ना एकदम से मक्खन जैसे मुलायम करती है। तो आप लोगों ने देख ही लिया है गाइस कितना ज़बरदस्त एक face wash है। तो जिन जिन का इस सेंसिटिव स्किन है, चाहे एक्ने प्रोन स्किन है, just go for it guys. अभी जाकर आप इस क्रीम को यूज़ कर सकते हो, ये बहुत ज़्यादा अच्छी है गाइस, ट्रस्ट मी। एंड मैं इस प्रोडक्ट को 10 में से 10 देना चाहूँगी। तो ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है एंड ऑफलाइन भी अवेलेबल है, आप कहीं भी से परचेस कर सकते हो। तो गाइस ये कोई स्पॉन्सर किया हुआ वीडियो नहीं है, एक नॉन स्पॉन्सर वीडियो है एंड बहुत अमेजिंग face wash है। तो अभी से आप अपनी स्किन केयर रूटीन में इस face wash को इंक्लूड करना चालू कर दो। एंड गाइस आप लोगों को पता है मैं हमेशा जेन्युइन रिव्यू करती हूँ, जो अच्छा है वही बताती हूँ। तो गाइस ये था मेरा आज का एक छोटा मोटा सा रिव्यू। आई होप इस वीडियो को पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो please like comment share and subscribe कर देना एंड कमेंट करना मत भूलना गाइस, और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर कर देना ताकि उनको भी अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स के बारे में पता चले। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए you stay fit and beautiful. Bye guys.